ओम स्यंति, अम्रत वेला, रोज बाप से हमें अम्रत मिलता है, विभिन्य तरह का अम्रत, तो आओ रोज अम्रत वेले, अम्रत पान करें, और अमर हो जाएं, इस्थिती को अमर कर दें, अपने सदगुनों को, दिव्य संस्कारों को, अपनी पवित्रता को अमर कर दें, सवेरे का समय सचमच, हमारे लिए कितना सुन्दर है, संसार में तो जब लोग आँखे खोलते हैं, तो कोई न कोई समस्या और टेंशन उनके सामने रहती है, और हम भाग्यो आनात्माएं, सव मेरे आँखे खोलते हैं, और सामने मिलते हैं, हमारे प्यार के सागर परम्पिताव, जो हमें बहुत चाहते हैं, जो हमें बहुत प्यार करते हैं, जो हम पर अपना सर्वस्व कुर्बान करना चाहते हैं, जो हमें शक्तियों और वर्दानों से भरना चाहते हैं, हम अपनी आ मेत्र को खोल कर बैठा करें, अपने चित को समर्पित करके बैठा करें, ये कादर हो जाएं, और बाबा से ये सब प्राप्तियां कर लें, जान अम्रत बाबा पिलाते हैं, सोते तो युगों से आए हैं, और फिर सोने का भर पूरा नंद मिलेगा, लेकिन जागने का समय ये ही जब भगवान हमारा स्रंगार करता हो, जब वो बाहें फैलाए, हमें पुकार रहा हो, बुला रहा हो, आओ बच्चे मेरे पास आजाओ, मैं तुम्हारी जोलिया भर दूँ, मुझसे जोच चाहे वर्दान ले लो, चाहे विजे माला में आने का वर्दान, चाहे असरत्तन बनने का वर्दान, चाहे विजे पाने का वर्दान, चाहे सुखी रहने का वर्दान, चाहे माया को जीतने का वर्दान, भुला नात बन कर वैठता है, हम चला करें सुक्स्म लोक में, और महां बावा से बहुत अच्छ कि दुडिहान किया करें, बाते किया करें, भगवान से बाते करने का सुख, चारो युगों में अन्यत्र, अन्यकाल में कभी नहीं मिलेगा। ऐसा सुन्दर अब सर उसमें दे दिया है कि सबेरे मेरी पास आओ और जितनी चाहे मुझसे बाते गर लो प्रीत की रीत निभालो प्यार में मर्गन हो जाओ जो चाहे सुना दो और उसका रेस्पॉंस ले लो बाबा का हाथ अपने सिर्प रनुभव करें रोज और बाबा से द्रस्टी ले और जो स्रेश्ट पुर्शारती हैं वो रोज सबेरे बाबा से द्रस्टी लेकर सारे संसार को द्रस्टी दिया करें बहुत बड़ी वाइब्रेशंस की सेवा हो जाएगी फिर चला करें परमधाम माजोती के पास और भास उसकी केड़ों में बैठ जाया करें इन अनुभों के साथ मैं भी निराकार और बाबा भी निराकार हम दोनों समान उनकी शक्तियां उनकी प्योरिटी उनकी संपूर्शांती हम में समाती जाएगी सवेरे के सुन्दर अनुभों के लिए रात को समय पर सोना परम आवश्चक है खाना भी समय पर खाना और थोड़ा कम खाना परम आवश्चक है ताकि हमारी नींड भी सतो परदान हो स्वापन जहित हो और जब हम सवेरे उठें तो पहला संकर केवल बाबा हो या मैं आत्मा इस तन में अवतरित हुई हूँ महानकारियों के लिए इस आनंद में हम स्वयन को आनंदित कर दिया करें सारे दिन की दिन्चरिया पर भी हमारा अमरत क्वेले का अनुभव डिपेंड करता है यदि हम सारा दिन बाहिये मुखी रहेंगे माया भी चक्रों में उलजते रहेंगे तो सवेरे उठने के बाद भी हमें अमरत चक्षने का अनुभव नहीं होगा तो सारा दिन भी कुछ न कुछ हमारे अभ्यास चालू रहें हम आत्मिक द्रस्टी और ऐसा देवी और सोमान के अभ्यास तो कम से कम करते ही रहें तो आई जी सारा दिन आज सुक्सम लोक में जाकर बाप डाधा से द्रस्टी लें उसका वर्दानी हात मेरे सिर पर है ये अनुभव करें और फिर चलें अपने धाम जहां सर्व सक्तिवान की किर्णे हमारे में समाती रहेंगी ओम संथी